आप सबका जहां पे स्वागत है कि आप इदनी शार्ड नोटिस में यहां पे आयो हो आज की जो प्रेस ब्रीफ है ये एक फारिंग केस जो है ये दोर तीन की रात को निकी तबी के एरिया में हुआ था उस केस को नुवाबबाद पलीस ने साल्प किया है और दो क्यूज को हम इम्रान खलील नाम का बंदा है वो गुजन नदर के रहने वाला है वह उसमें उसमें जो है जान लेवाबा हमला किया जाता है अन्नोन पार्टी द्वारा उसको जो है वह फायर लगता है उसके बाद वह बंदा जीम सी में अडिमिट होता है हमारे पुलीस टेशन नवाबा क तो है और कुछ जो है वह हमारी खेलन के अनलिस करती है और कुछ हम जो बहां kे निकीत पुछ एरिया के सस्पेक्ट में उनको हम करते हैं और उसी भीश हमें एक लीड मिलती है कि उस रात को को लेऍव लेट नाइक में एक लेट, जो है उसे ए encaps गई है Ta तो उसके लोगते हैं और उसमें जब चेकिंग की जाती है तो उस में धो बंदे मिलते हैं उनकी जब सर्च अग्रम लाई जाती है तो उन ! पर्सनल सर्च में जो है उनकी स arrived मिलता है उसके बाद इसमें duty लाउं लगता की जब लगता है ऑन्स इनकी पूष्टाश बाहमें लाई जाती है तो उन्होंने interrogation में ये बताया है कि जो दो और तीन तारी की रात को जो firing incident हुआ था ये इन लोगों नहीं सर अंजाम दिया था तो उसके बाद हमने इसे पूछा कि आपने कौन सा weapon जो इसमें इस्टमाल हुआ था इनकी जो है disclosure पे हमने जो आप आप देख रहे हैं ये pistol और इसके साथ जो 16 rounds जो है वो हमने recover किये हैं इनके घर से इनके disclosure पे तो मैं आपको थोड़ा सा background बदाता चलूँ कि जो दो बंदे हैं इसमें एक का नाम मुहमद हुसेन खटाना है और एक का नाम मुहमद रमजान है जो दोनों लोग जो इसमें accused हैं जो इस firing case में भी involved थे और जो NDPS के साथ भी पकड़े गए हैं जो दोनों जो हैं रगूडा के रहने वाले हैं और इन दोनों के disclosure पर हमने यह recovery की है और अगर हम इसके background में जाएं तो इन्हों ने बताया है कि जिस दिन यह firing incident हुआ उससे एक दिन पहले जैनिकी तभी में किसी किसे चिटा लेने गे थे एक जो notorious drug smuggler वहां का है तो उससे जब जो चिटा लेने गे तो कुछ इनके पैसों पे कहा सुनी हुई बाद में इनके बीच में लड़ाई जैसी हुई और जो निकी तभी का drug smuggler है उन्हों ने जो मुहमद हुसेन खटाना है इसको जो है वो थपड मारा तो उसी चीज का बदला लेने next day जे है जे बंदा जो है अपने साथ मुहमद को जो है वो ट्रैक कर रहा है तो उस पे इन्होंने fire किया तो fire करने के पाद उसको बंदे को इंजर करके जो है वहाँ छोड के भागे तो इससे जो है यह जो हमारे इसमें दो cases लगे हुए एक तो जो firing case था वो हमारा साल्ब हुआ है इन donor notorious जो criminal हमने पकड़े हैं उसके साथ-साथ इनकी possession से जो है हमें आपको बताता चलूँ इसमें हमने एक पिस्टल लाइब राउंड और साथ में एक ब्लैक कलर की क्रेटा वो जो है वो सीज की है थेंक यू